हेलो गाइस, तो काफ़ी इंटरेस्टेड वीडियो लेके और एक वीडियो लेके आ चुका हूँ मैं आपके बीच। तो आज की वीडियो भी तबाही होने वाली है यार, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आप यूट्यूबिंग स्टार्ट कर रहे हैं या फिर यूट्यूबर हैं, नए नए हैं, बिगिनर हैं और आपको थंबनेल बनाने के लिए ऐप नहीं मिल रही है और एचडी नहीं निकाल पा रहे हैं उस थंबनेल को, अगर एचडी ना होने की वजह से वो फ्रेम फट जा रहा है और थंबनेल सही से नहीं बन पा रहा है, तो आप सही वीडियो पे आए हैं। आज की वीडियो में मैं ऐसा ऐप बताऊंगा और इस टाइप से किस मतलब एचडी थंबनेल आप अल्ट्रा एचडी किस टाइप से निकाल सकते हैं क्वालिटी, जिससे आपका थंबनेल नहीं फटेगा, एकदम क्लियर दिखेगा और थंबनेल को प्रोफेशनल कैसे बनाते हैं सही से एडिटिंग मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ वाले बेल आइकन को ऑल पे रख दीजिएगा, क्योंकि हर दिन यहाँ लेटेस्ट कंटेंट मिलते रहता है और टेक्नोलॉजी रिलेटेड इसमें वीडियो हर दिन आती रहती है, तो उसके लिए सब्सक्राइब करके आपने चैनल को रख लेना। और आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको थंबनेल, प्रोफेशनल थंबनेल कैसे बनाना है और किस ऐप से बनाना है। तो बिना टाइम वेस्ट के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइज मैं आज की वीडियो में बता रहा हूँ कि आपको प्रोफेशनल थंबनेल किस टाइप से बनाने हैं। तो बहुत सारे लोग होंगे जो पिक्सार्ट का यूज़ करते हैं, बहुत सारे मैंने देखे हैं पिक्सार्ट का यूज़ करते हैं और, और फोटो ग्रिड का यूज़ करते हैं, बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन हैं उन चीज़ों का यूज़ करते हैं, कुछ पिक्सल लैब का भी करते हैं। तो जो पिक्सल लैब का करते हैं ना वो बहुत सही करते हैं पिक्सल लैब यूज़ करके, क्योंकि पिक्सल लैब एक ऐसे एप्लीकेशन है जिससे आप प्रोफेशनल थंबनेल ऐसे एडिट कर सकते हैं। सिर्फ फ़ोन के लिए बता रहा हूँ, अगर आप यूट्यूब जो आप लैपटॉप में करना चाहते हैं तो फिर उसके बाद दूसरी वो वेबसाइट होती है जिससे और अच्छा बनता है। अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं लेके आऊँगा वीडियो, कमेंट कीजिएगा। तो पिक्सल लैब एक एप्लीकेशन है जिस जो आपको प्ले स्टोर पे अगर जाते हैं तो आपको सिंपली मिल जाएगा। पिक्सल लैब सर्च करेंगे तो जो एप्लीकेशन आपको लगभग पंद्रह बीस एम बी की होगी, मुझे पता नहीं है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। तो पिक्सल लैब एक एप्लीकेशन है जिससे थंबनेल बन सकते हैं, बहुत अच्छे थंबनेल बनते हैं, बहुत ही अच्छे। जो मैं हमेशा थंबनेल लगाता हूँ वो सब पिक्सल लैब एप्लीकेशन से बना के ही लगाता हूँ मैं। तो जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पे ये है आपके, इसका कोई भी दिखाया नहीं गया है, लगभग पंद्रह बीस एम बी की होगी, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस एम बी की एप्लीकेशन है। तो इसको आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। और इसमें बनाते कैसे, जो मैं अभी वीडियो यूज़ कर रहा हूँ जो ये बन रही है, इस वीडियो का ही मैं थंबनेल बना के दिखाता हूँ आपको किस टाइप से बनानी है। जैसे मैंने थंबनेल के लिए एक अपना जो पोजीशन होता है उसको शूट किया है, तो मैं दिखा देता हूँ आपको। तो ये कुछ पोजीशन है, इसको मैं बैकग्राउंड इसका कट करूँगा, तो उसके लिए गूगल यूज़ करना है आपने, गूगल यूज़ करना है और गूगल पे जाके आपको सर्च कर देना है बीजी रिमूवर। तो जैसे मैं बीजी रिमूवर करता हूँ बीजी रिमूवर जैसे आएगा, ये एप्लीकेशन से यूज़ करने से आपका बैकग्राउंड एकदम फुल्ली क्लियर हो जाता है, आपको ज़्यादा कोई टाइम लगता भी नहीं है, एक मिनट से दो मिनट का टाइम लगेगा और ज़्यादा से ज़्यादा, और क्लियर हो जाएगा बैकग्राउंड, बहुत अच्छी तरीके से बैकग्राउंड क्लियर हो जाता है। सो गाइज अब ये ओपन हो रही है वेबसाइट, तो देख सकते हैं इस टाइप से ओपन होगा। और उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा आपका अपलोड इमेज, देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है अपलोड इमेज पे। और जो मैंने अभी फ़ोटो क्लिक किया है उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे ये डन कर दिया। और यहाँ पे फ़ोटो शो होगी अभी इसका रिमूव होने के बाद। जैसे ये रिमूव होती है उसके बाद देखना आप इसकी क्लैरिटी कितनी अच्छे से रिमूव कर देता है। ये देख सकते हैं होने स्टार्ट होने लग गया, एक मिनट भी नहीं लिया और ये बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। इसको डाउनलोड करना है नॉर्मल वाले पे, अगर आप एच डी करोगे तो इसके लिए प्रीमियम लेना पड़ता है आपने, तो इसको अभी नॉर्मल में आपने डाउनलोड कर लेना है। तो ये डाउनलोड हो चुका है। और अब मैं जाता हूँ पिक्सल लैब एप्लीकेशन में। तो ये है मेरी पिक्सल लैब एप्लीकेशन। तो इस पर जैसे जाता हूँ, सबसे पहले आपने टेक्स्ट को डिलीट कर देना है और ये थ्री डॉट कॉर्नर पे दिख रहे होंगे, इस पर क्लिक करना है। और थर्ड फोर्थ नंबर पे, फोर्थ फिफ्थ नंबर पे है इमेज साइज, इसको कस्टम करके यहाँ पे यूट्यूब थंबनेल कर लेना है और ओके पे क्लिक करना है। और यहाँ पे नीचे चार ऑप्शन दिख रहे हैं, सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पे जाके कलर जो है उस पर देख लेना है आपने और अपने हिसाब से अपना कलर फेवरेट इसमें से आपने सेलेक्ट कर लेना है, चाहे जो भी करना चाहें। तो मैं अभी फ़िलहाल यही कर लेता हूँ। और यहाँ पे प्लस के ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी कर देना है। फ्रॉम गैलरी जैसे करेंगे, जो अभी आपने इसका बैकग्राउंड जिसका आपने रिमूव किया था वो फ़ोटो आ जाएगी और आपने इसको क्रॉप करके सही से लगा लेना है, अपने हिसाब से एडजस्टमेंट कर लेना है उसकी। तो मैं जैसे यहाँ पे लाता हूँ इसको, सो इसको यहाँ पे एडजस्टमेंट कर देता हूँ। ये एडजस्ट हो चुकी है यहाँ पे। और इस फोटो पे दोबारा से क्लिक करना है और ये थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पे आना है। और थर्ड नंबर के ऑप्शन पे आने के बाद स्ट्रोक और इसको इनेबल करना है, और ताकि बैकग्राउंड में स्ट्रोक आए आपके, आप जो कलर लगाना चाहते हैं वो लग सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं जैसे इस कलर को लगाता हूँ तो अच्छा तो नहीं लग रहा है, और वाइट सही लग रहा है तो वाइट दिख अभी उतना दिख नहीं रहा है। तो प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और आपने यहाँ पे क्लिक करना है टेक्स्ट पे और यहाँ पे लिख लेना है, जैसे कुछ भी लिखना चाहते हैं आप, जैसे एच डी थंबनेल बनाना सीखें, एच डी थंबनेल बनाना सीखें। तो ये मैंने जैसे यहाँ पे लिखा और इसको यहाँ पे यहाँ पे सेट कर देता हूँ जैसे मैं, और यहाँ पे ए वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे हल्का आगे करके कलर पे जाना है और कलर पे आपको जैसे कोई भी कलर कर लेना मैं जैसे ग्रीन किया और आगे आगे जाके फॉन्ट पे क्लिक करना है, जो आपको पसंद हो वो फॉन्ट लगाना है, जैसे मैं यही लगा लेता हूँ अभी। और उसके बाद आपको कर लेना है बैकग्राउंड पे क्लिक और इसको इनेबल कर देना है। और जैसे कोई भी कलर ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने जैसे ये लिया और स्ट्रोक पे क्लिक करके फिर ले लेना है, तो ये कितना अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे लिखना है, ऊपर भी आपको कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे how to make how to make professional thumbnail professional thumbnail for YouTube, जैसे ये मैंने लिखा, इसको यहाँ पे लगा देता हूँ और मैं इसका फ़ॉन्ट साइज जल्दी जल्दी से कर देता हूँ ताकि ज़्यादा लंबी वीडियो ना बने। कोशिश करता हूँ कि मैं जल्दी से जल्दी इस वीडियो को फिनिश करने की। तो ये बन चुका है और इसमें भी मैं स्ट्रोक लगा देता हूँ जल्दी से जल्दी। और यहाँ पे जैसे इन लिख देता हूँ, इन 2021, इसको बीच में लाना है और इसको ओके कर देना है और ये बीच में आएगा। जैसे मैं अभी इसमें ये वाला लगा देता हूँ, इसको फिक्स कर देता हूँ इसमें। अभी इसके बैकग्राउंड में सही नहीं लगेगा बैकग्राउंड लगाना, तो इस पे मैं लगा देता हूँ। ये ये ठीक नहीं लग रहा है तो इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ। जैसे अभी इसका पिंक कर दिया और जो स्ट्रोक है उसको वाइट कर देता हूँ, तब अच्छा लगेगा इसका। तो ये ठीक लग रहा है इन 2021। अभी मैं, मेरे पास पिक्सल लैब का यहाँ पे जो है लोगो नहीं है तो मैं यहाँ पे अभी नहीं लगाया हूँ। तो जैसे आपके पास पिक्सल लैब का लोगो होगा तो आप यहाँ पे पिक्सल लैब लैब का लोगो भी लगा सकते हैं और अच्छा लगेगा। सो गाइज़, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि एक लाइक से मैं मोटिव होता हूँ। और अपना कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि उससे पता चलता है कि किस टाइप की वीडियो चाहिए और कौन सी जगह पे मेरी वीडियो में कमी रही है और कौन सी जगह पे सही है जिसको मैं सुधार सकूँ। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और जो मेरी पिछली वीडियोस हैं उनको भी देखिएगा, उनको चैनल पे भी मतलब चैनल पेज पे जाके उन वीडियोस को भी देखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।